तो लोकसभा चुनाव 2024 आने वाला है, इसको लेकर सभी दलों ने अपनी तैयारी शुरू कर दी है और इसी कड़ी में भाजपा ने एक सीरीज की शुरुआत की है। वैसे तो सीरीज देखने के लिए लोग प्राइम वीडियो और नेटफ्लिक्स पर जाते हैं, लेकिन भाजपा की सीरीज को देखने के लिए आपको उनके ट्विटर हैंडल और फेसबुक पेज पर ही जाना होगा। खैर, भाजपा ने इस सीरीज का नाम दिया है Congress Files. इस सीरीज का पहला एपिसोड जारी भी कर दिया गया है। दरअसल भाजपा एक वीडियो कैंपेन चला रही है जिसके जरिए वो कांग्रेस की सरकार के दौरान हुए घोटालों के आरोपों को जनता के बीच पहुंचाने की कोशिश कर रही है। पहले एपिसोड का ड्यूरेशन तीन मिनट है, जिसमें sonia gandhi और मनमोहन सिंह को निशाना बनाया गया है। यूपीए काल में हुए घोटाले के बारे में इस वीडियो में बताया गया है और करीब पांच लाख करोड़ रुपए के घोटाले के आरोप लगाए गए हैं। बता दें कि कांग्रेस समेत तमाम विपक्षी पार्टियां केंद्र सरकार पर सरकारी एजेंसियों के दुरुपयोग के आरोप लगाती रही है। कहा जाता है कि ईडी और सीबीआई सरकार के इशारे पर काम कर रही है, लेकिन भाजपा इन बातों से इनकार करती आई है। तो ऐसे में माना जा रहा है कि इस वीडियो कैंपेन के जरिए भाजपा ये बताने की कोशिश कर रही है कि कांग्रेस भ्रष्टाचारियों की पार्टी है। आपको बता दें कि नरेंद्र मोदी ने इसी हफ्ते की शुरुआत में विपक्षी दलों पर भ्रष्टाचारी बचाओ आंदोलन शुरू करने का आरोप लगाया था और भाजपा विरोधी दलों को यह चेतावनी भी दी थी कि भ्रष्टाचार के खिलाफ जो अभियान चल रहा है वो बंद नहीं होगा। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा था कि भ्रष्टाचार और विकास दोनों एक साथ नहीं हो सकते हैं, जिसके बाद से भाजपा ने एक अप्रैल को ट्वीट कर कहा था कि वो कांग्रेस के भ्रष्टाचारों का खुलासा करने के लिए पूरी तरीके से तैयार है और इसको लेकर एक छोटी सी वीडियो क्लिप भी जारी की गई थी। और अब भाजपा ने वीडियो कैंपेन की शुरुआत कर दी है। देखना होगा कि कांग्रेस पार्टी इसके जवाब में क्या करती है, वो भाजपा के आरोपों पर कैसे पलटवार करती है, क्या सफाई देती है, ये देखने वाली बात होगी। बाकी राजनीति में एक परंपरा शुरू हो गई है कि अगर एक पार्टी दूसरे पार्टी पर आरोप लगाती है तो दूसरी पार्टी उस पर जवाब या सफाई देने की बजाय पहली वाली पार्टी पर एक और नया आरोप लगा देती है। यानी आरोपों वाली राजनीति हो रही है जिसमें जनता कंफ्यूज होती है। ऐसे में राजनीतिक दलों को आरोप का जवाब आरोप लगाकर देने से बचना चाहिए और अपनी बात रखनी चाहिए। बाकी बीजेपी के इस वीडियो कैंपेन पर आपकी क्या राय है, क्या ये कांग्रेस को कुछ नुकसान पहुंचा पाएगी, इसके बारे में आप क्या सोचते हैं, कमेंट करके हमें बताइए। और तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए ABPLIVE.